दोस्तों, एक भाई का कमेंट था कि इन्वर्टर के आउटपुट में सिंगल वायर का प्रयोग हम क्यों करते हैं, मतलब आउटपुट में सिर्फ सिंगल वायर ही क्यों कनेक्ट करते हैं और उससे हमारा पूरा जो है घर की सप्लाई चल जाती है और घर के जो भी उपकरण हम इन्वर्टर से चला रहे होते हैं वो चलने लगते हैं। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो के साथ लास्ट तक, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों आज बात करेंगे कि इन्वर्टर के उसके जो आउटपुट होता है उसमें हम सिंगल वायर का यूज क्यों करते हैं, उसमें दो वायरों का यूज क्यों नहीं होता है और सिंगल वायर से वो सप्लाई कैसे कनेक्ट हो जाती है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे इन्वर्टर के इनपुट पे। सपोज that कोई इन्वर्टर जो है उसका इनपुट जो है, इनपुट कनेक्ट कर दिया आपने, तो उसमें क्या होता है, इनपुट जो हमारा होता है, सपोज that हमने यहाँ पे कोई 5 पिन सॉकेट से हमने उसको इनपुट दे दिया और ये हमारा कोई इन्वर्टर है। तो इन्वर्टर में क्या होता है दोस्तों कि यहाँ से जो हमारी सप्लाई जाती है, ये जो है एक लीड के माध्यम से, सपोज that ये हमारा न्यूट्रल है और ये हमारा फेज है। तो क्या होता है दोस्तों कि ये हमारा जब यहाँ जाता है तो यहाँ पे भी एक देखा होगा आपने इन्वर्टर के पीछे साइड में एक 5 पिन का सॉकेट लगा होता है जिससे एक आउटपुट हमें मिलता है। तो क्या होता है कि जो न्यूट्रल जाता है वो न्यूट्रल जाने के बाद में यहाँ पे कनेक्ट हो जाता है, यानी कि जो इसके आउटपुट है, जो इन्वर्टर का आउटपुट होता है, ये इन्वर्टर का सपोर्टेड आउटपुट है, ये इन्वर्टर का आउटपुट सॉकेट है, तो ये यहाँ कनेक्ट हो जाएगा और फेज जो है आपका जो फेज है ये जो है उसके पीसीबी में कनेक्ट हो जाता है, यानी फ्यूज वगैरह के माध्यम से यहाँ पे एक फ्यूज लगा होता है, फ्यूज के माध्यम से ये डायरेक्ट पीसीबी में कनेक्ट हो जाता है और जो न्यूट्रल होता है वो आपका यहाँ कनेक्ट हो जाता है। उसके बाद जब इन्वर्टर आप सपोज आपने न्यूट्रल यहाँ से लिया घर से, ये हमारा घर का सप्लाई है, हमारे कोई घर का सॉकेट है, ये हमारा जो घर का सॉकेट है, यहाँ से हमने इन्वर्टर को सप्लाई दे दिया। सप्लाई देने के बाद में क्या होता है कि जो न्यूट्रल होता है, न्यूट्रल हमारा इसी सॉकेट में जो उसका आउटपुट होता है, आउटपुट के सॉकेट में कनेक्ट हो जाता है और जो फेज होता है वो डायरेक्ट पीसीबी में, फिर यहाँ से एक तार निकलता है और वो जो है वो आपका चला जाता है पीसीबी में, यानी कि एक यहाँ से और एक यहाँ से इसको सीरीज में लेते हुए ये चला जाता है पीसीबी में। तो अब ये कनेक्ट हो गया इसमें, तो इन्वर्टर तो हमारा स्टार्ट हो गया। अब इन्वर्टर से स्टार्ट होने के बाद में जब हम आउटपुट कनेक्ट करते हैं, सपोज that ये हमारा कोई इन्वर्टर का आउटपुट का 5 पिन सॉकेट है, ये जो हमारा कोई 5 पिन सॉकेट लगा होता है जो पीछे, जिससे हम एक वायर सिर्फ कनेक्ट करते हैं। दाहिने तरफ हमेशा जो राइट साइड होता है, कहीं पे भी आप देखेंगे तो जो राइट साइड होता है यहाँ पे फेज होता है, जो राइट साइड होता है यहाँ पे हमें फेज होता है। तो ये इस फेज को हम क्या करते हैं, यहाँ से हम फेज कनेक्ट करके, ये हमारा इन्वर्टर का आउटपुट का सॉकेट हो गया, तो यहाँ से जो हमारा फेज कनेक्ट होता है वो हमारे घर को चला जाता है।
यहाँ से निकलने के बाद में घर में कनेक्ट हो जाता है। और जो हमारी न्यूट्रल लाइन होती है, जैसे आपने देखा यहाँ से न्यूट्रल हमारे घर से निकला, निकलने के बाद में इन्वर्टर में गया, इन्वर्टर में जाने के बाद में जो न्यूट्रल का सॉकेट होता है, जो हमारी इस वाले सॉकेट में, यानी कि जो ये वाला पॉइंट है, ये डायरेक्ट कहाँ से आता है, ये यहाँ से आने के बाद में यहाँ कनेक्ट रहता है। यहाँ से कनेक्ट होने के बाद में एक तार अपना पीसीबी को चला जाता है। तो जो न्यूट्रल होता है ये कॉमन हो जाता है हमारा, यानी ये जाएगा और यही वापस यहाँ आ जाता है। और जो फेज होता है, फेज हमारा अलग से, जब हमारा कोई जब इन्वर्टर के अंदर जो ट्रांसफार्मर वगैरह लगा होता है, ट्रांसफार्मर से निकलने के बाद में फिर ये इस वाले सॉकेट में आता है। जो इन्वर्टर के पीछे जो लगा होता है, इन्वर्टर के जो हमारे जो इन्वर्टर है उसके पीछे की तरफ आप देखेंगे तो जो आउटपुट का सॉकेट होता है वहाँ पे ये 5 पिन सॉकेट लगा होता है, जिसमें हम एक तार कनेक्ट कर देते हैं। राइट साइड में जो हमारा जो फेज आता है उसमें हम कनेक्ट कर देते हैं, और न्यूट्रल जो हमारा जो है घर के बोर्ड से ही, हमारा जो कॉमन बोर्ड होता है उससे ही चलता रहता है। तो क्या होता है दोस्तों, जब हम इनपुट कनेक्ट करते हैं, मेन चीज़ यहाँ पे जो हम इन्वर्टर को इनपुट देते हैं, जो हमारी घर जो सॉकेट लगा होता है, सॉकेट से हम एक इनपुट इन्वर्टर में कनेक्ट कर देते हैं, तो जो न्यूट्रल होता है वही न्यूट्रल यहाँ कॉमन बन जाता है। वही न्यूट्रल कॉमन जब बन जाता है तो जो इन्वर्टर का जब आउटपुट आएगा तो वो भी न्यूट्रल वहीं आएगा, और जो पीसीबी को जब इन्वर्टर चालू रहेगा तो भी ये न्यूट्रल वहीं से जाएगा। मतलब जो हमारा न्यूट्रल होगा वो कॉमन बन जाता है इन्वर्टर के अंदर जाके। तो इसीलिए क्या होता है कि हमें सिर्फ सिंगल वायर की ज़रूरत पड़ती है। और जो जैसे सपोज हमारा आउटपुट में यहाँ से तो दो, एक न्यूट्रल एक फेज आ गया, पीसीबी ने हमें एक न्यूट्रल एक फेज निकाल के दे दिया, लेकिन जो न्यूट्रल था हमारा वो ऑलरेडी हमारे घर के अंदर कनेक्ट है, जो कनेक्ट रहता है, और फेज सिर्फ हमें लेके जाना होता है। सपोज that एक हमारा कोई, ये हमारा घर का बोर्ड लगा होता है, तो हम क्या करते हैं, इसमें एक सॉकेट होता है हमारा, कई सारे स्विच लगे होते हैं। तो हम क्या करते हैं, हम सारे स्विचों को इन्वर्टर से ना कनेक्ट करके सिर्फ एक स्विच को कनेक्ट कर देते हैं। सपोज हमने इस स्विच से हमने इन्वर्टर की एक लाइन ले ली, जिससे एक हमने कोई लाइट जला दी या कोई फैन चला लिया, बाकी दो स्विच होते हैं हमारे, या हमारा एक सॉकेट होता है, जो ये हमारा कोई सॉकेट है। तो हम क्या करते हैं, इसको हम क्या करते हैं, इससे हमारा जो है पावर से चलता रहता है, डायरेक्ट बिजली आएगी तो ये चलेगा, नहीं तो बंद होगा, तो इन्वर्टर से सिर्फ हमारी एक लाइट जलेगी। तो इस कंडीशन ये क्या होता है दोस्तों, जो न्यूट्रल होता है हमारा, यहाँ पे जो न्यूट्रल होता है वो यहीं से कॉमन हो जाता है, यानी कि जो उसके जो इनपुट होता है, जो इन्वर्टर का इनपुट होती है, इनपुट सप्लाई होता है, उसी से वहीं से वो न्यूट्रल जो है पूरा का पूरा कॉमन होता है इन्वर्टर के अंदर से, इंटरनली जो है वो कॉमन पूरे घर में फैल जाता है। और जो हमें फेज होता है वो एक तार जो हमें मिलता है जो पीछे सॉकेट के दाहिने तरफ से निकलता है हुआ, और जिसको हमें चाहिए होता है वहाँ हम दे देते हैं। न्यूट्रल ऑलरेडी सबको मिला होता है, घर के सारे उपकरण होते हैं वहाँ पे। जैसे मान लीजिए कोई आपने यहाँ पर बल्ब लगा दिया, टीवी है आपका, फैन है आपका, तो न्यूट्रल ऑलरेडी हर जगह पहुंच जाता है। इन्वर्टर का जो न्यूट्रल होता है वो पूरे घर में फैल जाता है, लेकिन फेज हम जिसको देते हैं वही ऑपरेट होता है, ऑपरेट वही उपकरण होता है, ना कि सारे उपकरण। इसलिए कभी कभी देखेंगे आप जो है कोई छोटा उपकरण होगा, कोई इंडिकेटर वगैरह होगा, तो अगर क्योंकि जो इन्वर्टर का वोल्टेज होता है, इन्वर्टर का वोल्टेज काफ़ी ज़्यादा सेट किया जाता है, 250 वोल्ट के आसपास सेट किया जाता है इसको। तो इससे क्या होता है कि जब घर की जो लाइट जाती है तो कभी कभी फैन जो है काफ़ी इन्वर्टर पे काफ़ी तेज़ चलने लगता है। तो दोस्तों एक चीज़ तो क्लियर होगा कि जो इन्वर्टर की जो सप्लाई होती है उसमें एक फेज क्यों दिया जाता है, क्योंकि जो न्यूट्रल होता है वो ऑलरेडी घरों के अंदर पहुंच जाता है। जैसे पावर कटती है तो जो इन्वर्टर का न्यूट्रल निकलता है वो पूरे घर में फैल जाता है, और जो फेज होता है वो सिर्फ जिसको हम देते हैं वही उपकरण हमारा चालू होता है, बाकी बंद हो जाता है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में भी लाइक कमेंट करेंगे आप लोग और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।